body positivity का मजाट उडाने वालों में और body positivity को promote करने वालों में एक common चीज क्या ignore होती है पता है support करने वाले जब यह कहते हैं कि you should be happy with yourself कोई यह mention करना miss करते हैं कि अगर कोई weight lose करने ही कुशिश कर रहा है तो इसका मतलब यह नहीं कि he is doing it because he hates his body अगर वेट घटाने से आपका blood sugar, cholesterol, body fat ये सारी चीज़े कम होती हैं तो it's a form of self-care जिसे आपका skin drive हो रहा होगा तो you will follow some skin care routine to fix it ठीक वैसे ही working out and dieting आपके body का skin care routine है जो body positivity movement oppose करता है उनका ये assumption ही गलत होता है कि अगर कोई मोटी औरत कहती है कि I am happy with myself तो उसका मतलब ये है कि वो औरत वजर घटाने की कोशिश ही नहीं कर रही है in reality किसी को नहीं पता होता है कि वो औरत अपने life में कैसे कैसे problem से गुजर रही होगी hundreds of cases आये हैं मेरे पास past में जहां एक lady पाँच दिन crash dieting करके 2 kg घटाती है छटे दिन में उनको रहा नहीं जाता है और कुछ ना कुछ खा ही लेती है बेंगेटी खरी लेती है और फिर उसी गिल्ट में वापिस से उससे भी ज्यादा extreme कोई diet ढूंके उसको follow करना शुरू करती है wash, rinse, repeat point यह है कि यह जो area है यहां आता है वो sweet spot जहां आप अपनी body के साथ खुश भी हो और आप healthy रहने के लिए भी बेहिसाब effort लगा रहे हैं यह दोनों चीजे एक साथ होना possible ही नहीं mandatory भी है अगर आपको आपके results sustain करने है